आज बनाने जा रहे हैं आलू मटर की रसीली सब्जी। तो आलू मटर की सब्जी बनाने के लिए हमने तैयारी जो है वो लगभग सब कर ली है। तो क्या-क्या हमने तैयारी की है वो हम आपको बता रहे हैं। तो यहाँ पर हमने हरा धनिया लिया हुआ है, दो प्याज, दो टमाटर, एक छोटा टुकड़ा अदरक का, कुछ यहाँ पे खड़े मसाले हैं, इलायची है, तेज पत्ता है, काली मिर्च, लौंग। अगर आपके पास खड़ा मसाला है तो डाल दीजिएगा, नहीं है तो आप मत डालिएगा। बिना खड़े मसाले के भी सब्जी अच्छी सी रेडी हो जाएगी। और ये है हमारे ताज़े ताज़े मटर, इनको हमने छील लिया है, छील के अच्छे से हमने धुल लिया है। तो ये इतने हमारे मटर हैं और जितने हमारे मटर हैं उतनी ही हमने यहाँ पर आलू ली हैं। तो आलू को हमने अच्छे से उबाल लिया है, उबालने के बाद इनको हमने छील लिया है। और इतनी मटर और इतनी आलू है उसी हिसाब से हम सब मसाले जो हैं वो इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पर हमने जो मसाले लिए वो बता देते हैं। ये एक है खड़ा जीरा, हल्दी, मिर्च, थोड़ी हींग है, धनिया पाउडर, गरम मसाला स्वाद के मुताबिक, नमक है। और इसमें हम गर्म पानी का इस्तेमाल करेंगे। पानी जितनी ज़रूरत होगी ग्रेवी के लिए हम उतना डाल लेंगे। तो इतनी हमारी सामान हो गई मटर और आलू की रसीली सब्जी के लिए। तो अब आगे की तैयारी करते हैं। अब सब्जी का मसाला बना लेते हैं। तो मसाला बनाने के लिए हमने क्या किया है, यहाँ पर मिक्सी ली है। हम मिक्सी में मसाले को पीस लेंगे। अगर आपके पास मिक्सी नहीं है तो आप कद्दूकस कर लीजिएगा, कद्दूकस भी नहीं है तो आप छोटा-छोटा सा चाकू से प्याज, टमाटर, अदरक इन सबको अच्छे से कट कर लीजिएगा। यहाँ पर हम सबको पीस ले रहे हैं। ये हमने कट कर लिया। अब इसमें हम पानी डाल देंगे। रूम टेम्परेचर वाला पानी है तो बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालिएगा, इतना पानी डालिएगा कि अच्छे से पिस जाए। तो अब इसको हम पीस लेते हैं। मसाला देखिए अच्छे से हमने पीस लिया है। अब इसको एक साइड रख देते हैं। अब मसाला को पकाने की तैयारी करते हैं। तो यहाँ पर हमने कढ़ाई ली है, उसमें हमने थोड़ा सरसों का तेल डाल दिया है। तेल की मात्रा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर लीजिएगा। तो तेल को हमने गर्म होने के लिए रखा है, तो तेल गर्म हो गया है। तो अब गैस को हम एकदम स्लो कर देंगे और खड़ा मसाला सबसे पहले हम डाल देंगे। इसके बाद जीरा डाल देंगे, फिर हम हींग डाल देंगे।
अब इसको हम अच्छे से मिला लेते हैं। तो इसको ज़्यादा, बहुत ज़्यादा इसको जलाइएगा नहीं मसाले को, थोड़ा थोड़ा इसको पका लीजिएगा। तो इस तरह से देखिए मसाला जो है वो थोड़ा पक गया है। अब इसमें हमने जो मसाला है, जो पीसा था प्याज टमाटर, ये हम इसमें डाल देते हैं। गैस को धीमी रखेंगे, धीमी आंच में ही हम पूरे मसाले को पकाएंगे तो बढ़िया अच्छा सा मसाला रेडी होता है, जलता भी नहीं है, सब्जी का स्वाद भी बहुत बढ़ जाता है। धीमी आंच में बढ़िया मसाला पकाएंगे तो। अभी इसको थोड़ी देर हम पकने देते हैं। मसाला 50% धीमी आंच में अच्छे से पक गया है। तो अब जो बाकी के मसाले थे वो डाल देते हैं। तो हल्दी, मिर्च, मिर्च आप पिसा वाला भी ले सकते हैं और हरा मिर्च भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, जो आपको पसंद हो वो आप डाल लें मिर्च में। अब इसको अच्छे से मिला देते हैं और धीमी आंच में इसको अच्छे से हम पका लेते हैं। जब तक मसाला पक रहा है तो हम आलू और धनिया पत्ती को भी कट कर लेते हैं। आलू और हरे धनिया को हमने कट कर लिया है। थोड़ी देर बाद देखिए मसाला अच्छे से पक गया है। जब ये बर्तन में या कढ़ाई में मसाला छूटने लगे इस तरह से और इस तरह से दिखने लगे तो आप समझ जाइए कि मसाला जो है वो अच्छे से हमारा पक गया है। मसाला पक गया है तो अब हम ये आलू में आलू डाल देते हैं और अपनी मटर डाल देंगे और इनको मिक्स कर लेते हैं थोड़ा सा। अब इसमें हम उबला हुआ पानी का इस्तेमाल करेंगे। आप नॉर्मल पानी भी इसमें डाल सकते हैं, लेकिन नॉर्मल पानी से क्या रहता है ना, सब्जी पकने में थोड़ा सा देर लगती है। और गैस को अब तेज कर देंगे। ग्रेवी की थिकनेस आप अपने हिसाब से रख लीजिएगा, जितनी आपको कम ज़्यादा चाहिए। हमने इतनी कर रखी। अब इसमें हम एक उबाल आने देते हैं अच्छे से। सब्जी में उबाल आ गई है तो अब इसको हम दो मिनट तेज आंच में पका लेंगे और दो से तीन मिनट के आसपास ही हम इसको धीमी आंच में पका लेंगे। तो सब्जी बहुत जल्दी बनकर रेडी हो जाती है, देर नहीं लगती है। तो अब इसको अच्छे से हम पका लेते हैं। सब्जी बनकर तैयार हो गई है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसमें हम जो हरा धनिया कट किया था अब ये हम इसमें डाल देंगे और इसको अच्छे से हम मिला देंगे। बहुत ही जल्दी से ये सब्जी बनके रेडी हो जाती है, खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है।
इसको अब हम थोड़ी देर एक मिनट के आसपास इस तरह से ढक कर रखी रहने देंगे। गर्मा गर्म आलू मटर की सब्जी बनकर रेडी हो गई है। एक बार आप इसको इस तरह से ज़रूर बनाइएगा, आप सबको बहुत पसंद आएगी। तो मिलते हैं एक और अच्छी हेल्दी टेस्टी और इजी रेसिपी के साथ।